स्वागत है आप सभी का टेक स्टड़ी आईटे यूट्यूब संपर हिंदुस्तान एरोनार्टिक्स लिमिटेड की कुरवा अमेठी यूनिट से 2024 पत्चिस के लिए आईटे पासओट केंडेट्स के लिए अप्रेंट्सिप की वेकिंसी आई हुई है जिसके की फार्म भनने की लास्ट डेट 9 मार्च 2024 है 9 मार्च 2024 तक आपको एक्सल सीट और मेल के माध्यम से फार्म एप्लाई करना है तो जो भी केंडेट्स यहाँ पे लिजबल हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्लिकेशन फार्म की कॉपी नोटिफिकेशन की कॉपी और जो प्रो फार्मा एचल वार्ड का उस सब चीज़ें यहाँ पे दे दी गई है यह ओफिसिल वेबसाइट है यह सेम चीज हमने आ अपना फार्म अप्लाई कर सके मोबाइल फोन से आपको साइबर कैफे जाने की जुरूत ना पड़े तो चैनल पे नहीं है सब्सक्राइब करके वेल आइकन को दबा लीजेगा आप लोग एंड साथ वीडियो को लाइक और सेर करेंगे सभी तक एंफॉर्मेशन पहुच प इस चीज का वही लोग फार्म से भर पाएंगे जिन्होंने आइटे एंची वीडियो को पास की हो साथ में दसुई पास की हो दसुई साइन साइट से कुछ ट्रेड में एलिजबिल्टी है कुछ में आर्ट साइट भी चल जाएगा एंड वेल्डर के लिए आपके पास वेल्डर और पेंटर के लिए आठुई पास है तब भी आप यहां पे फार्म बर सकते हैं एज साइडिया पहले से कौपी कर लेते क्योंकि आपको मेल करके दिखाना भी है कैसे आप लोग मेल करेंगे साथ में इस पर लोग रिजिस्ट्रीशन कर लिजменitchen कर लीजब में कैसे अंडर्ड परसंट करते हैं उसस पे पहले हमने वीडियो बना दिया आप लोग आसानी से कर सक है उसे आप लोग इंस्टाल कर सकते हैं इसको हम लाइट थीम में कर लेते हैं थोड़ा विजबिल्टी आपके लिए और अच्छी हो जाएगी लाइट डार्क थीम यहां पर आप कर सकते हैं सीट करके आप सर्च करेंगे प्ले स्टोर पे तापको एप्लिकेशन मिल जाएगा या आप माइक्रोसाफ्ट के जो 360 अप्लिकेशन उससे भी फिल अप कर सकते हैं जिसमें आप कमफर्टेबल हो उससे इंस्टाल करके उससे फिल अप करिएगा यहां सबसे पहले आपको ट्रेड चूज करना है तो ट्रेड यहां ड्रॉप डाउन से चूज होगा एक्सल सीट देना होगा कि आपका अप्रेंटिप का जो रिजिस्टेशन नंबर है वो क्या है यहां पे जब यहां यह लिखने वाला ओप्सन ओपन होगा ना तो यहां पर देखिए ऐसा 123 है इस पर 123 पे क्लिक कर देंगे तो यहां पे क्या होगा जो निमेरिकल आपको इंटर करना वो जाएगा डबल ए पे इंटर कर देंगे तो आपका इस टाइप का कीबोर्ड ओपन होगा तो आपको क्या करना जो आपके एप्रिंटिप इंडिया रेजिस्टेशन का नंबर है उसे आपको यहाँ पर इंटर कर देना है इंटर करनेक बाद अब आपको यहाँ पर एक मिनट यहाँ पर कुछ यह गिरर आई यह हो गया यहाँ पर अब यहाँ आपको अपना नाम इंटर करना है ठीक है नाम पर जैसे इंटर करेंगे फिर यहाँ आप क्लिक कर देंगे आपका जो नाम है आप अपना पूरा नाम यहाँ पर टेंथ की माकसित के कॉर्डिंग इं के drop down में आ जाएगा yes या no, no तो no कर देंगे, अगर yes है नीचे detail देना होता, ठीक है, name, pb number, hl division ये सारी चीज़ें आपको देनी पड़ती, तो उसे देने की अब ज़रूत नहीं, अब आप direct आजएगे data birth पे, data birth में जो आपकी data birth है, उसे आप यहाँ पे enter करेंगे, वो enter कर लेने के बाद, यहाँ आपका, year आपको drop down से choose करना है, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पे okay कर लेते हैं, and year हाँ, year यहाँ पे enter कर लेते हैं, तो थोड़ा सा आप लोग को tricky लगेगा यहाँ पे, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा, फिल करने में, mobile से, आप portrait mode में करेंगे और आसानी से हो जाएगा, आप category देखें, इसको भी आपको drop down से choose करना है, यहाँ जैसे आप click करेंगे arrow पे, यहाँ पे आएंगे category आपको दिख जाएगी, जो आपकी category हो, उससे आप यहाँ पे choose कर लेंगे, ठीक है, physically disabled है, yes या no करन है, gender आप यहाँ से choose कर सकते है, male या female जो आपका हो, address, यहाँ आपको अपना address type कर देना है, ठीक है, इस पे आपना पूरा address, जो आपका address हो, ABCD, name, state, village, सब कुछ आपको enter कर देना है, फिर आपको यहाँ अपना pin code enter कर देना है, यहाँ आपको अधार नंबर देना है, यहाँ पे name of the institute, जहाँ से आपने pass किया अपना exam, ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना है, school का नाम देना, जहाँ से आपने exam pass किया, और उसके लिए आपको सबसे पहले क्या कर लेना होगा, यहाँ जैसे आप click करते है, school वाले name पे, तो आपको यहाँ पे, जो यह है, इस प ncvt, तो इसमें ncvt आप चूज कर देंगे, year and month of passing, तो जो year and month of passing आपका है, उसको कैसे लिखना देखे, four time y है, four time y का मतलब है, पहले आप year enter करिए, कब आपने pass किया, फिर आप month enter करिए, किस month में आपने pass किया, ठीक है, यहाँ गया, यहाँ पे, इसके बाद आपका marks obtained, and कि आपका भी apprenticeship में, terminate तो नहीं हुए, तो उसे आप no कर देंगे, यह सब कुछ करने के बाद, जब आपका complete होगा, यहाँ application status complete दिखाएगा, हम complete कर देते हैं, अब देखे, हमने सारी चीज़े fill कर दी, यहाँ क्या आगे देखे, application status completed, कोई चीज आपका miss रहेगा, यहाँ incomplete लि चीज़े, और इसको as a google seat है, as a pdf document है, ठीक है, तो आप as a google seat इसको save कर सकते हैं, फिर आप google से इसे download भी कर सकते हैं, ठीक है, इसको जब आप save कर लेंगे, इसके बाद आप आती है बारी mail करने की, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे save कर लिया, अब बारी आती है mail करने की, इसके यहाँ पे make a copy कर सकते हैं, एक copy आपकी device में आप चाहें तो save कर लें, google drive यहाँ क्या करें, device में save कर लें, आपकी device में save हो जाएगी है, देखिए save होके नई copy यहाँ पे open हो गई, अब नई copy जो open हो गई, इसी को हमें mail करना है, तो चलते हैं अब direct हम लोग Gmail पे, वहाँ पे ह जरूर reply यहाँ आप सबका करते हैं, compose पे आपको click करना है, compose पे click करने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना होगा, वो जो mail ID हमने यहाँ पे copy की थी, उसे यहाँ पे हमें कर देना है, paste, यह हो गई mail ID, जिस पे हमें mail करना है, subject में क्या आप लिखेंगे, तो application, ठीक है, form for apprentice 202425, इस तरह से आप लोग यहाँ पे लिख देंगे, और Excel seat यहाँ पे आपको attach करना है, तो attach करने के लिए आपको इस पे click करना है, और आप attachment से लाके उसे अपने document को attach कर देंगे, यह देखे, सबसे उपर ही दिख रहा है application form, इसको हम लोग क्या करेंगे, इस पे जैसे आप click करेंगे, आपका application form वहाँ जाके attach हो जाएगा, ठीक है, यह attach हो गया, यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें लिख भी देनी है, dear sir, इस type का, ठीक है, please find the attached application form, please find the attached, आप कुछ भी लिख सकते है, Hindi, English जैसा आपको suitable हो, application form for act apprentice, ठीक है, in HAL Corva, इस तरह से आप जो है अपना एक mail compose कर सकते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, इसमें आप चाहें तो, नीचे आपका वैसे application form में, mobile number वगएरा है, आपको एक ही बार भेजना है, अगर आप multiple times बेजते हैं, जो आप सबसे last में भेजेंगे, वही आ आपका यहाँ पर consider किया जाएगा, simple है, अब आपको यहाँ पर click करके mail को send कर देना है, mail आपका send हो जाएगा, और आपका application submit हो चुका है, HAL Corva, अमेठी को, आप अगर select होंगे, तो आपको जो आपने mail ID इंटर की है, उसी mail ID पर आपको आजाएगा, बाकी, जो merit list है, वो website प पर सकते हैं, thank you